प्रस्तूत गर्नेरा प्रस्तूतिले संतुलित बनावने हमरो प्रतिग्यां हो यही प्रतिग्यां फूरा गर्नी खरो प्रियासो अप्रेस्टन बीज नियूज राघल बनाव इसाशो अंतरक ठाग खोजदे दर्सका गारी अप्रेस्टन गर्शो फोरक समाचार र गहीरो समाचार दीने हमरो प्रियास निरन्तर जाई छ़ा देववाले गरे को रामरो काम एही हो तर जती वेला सम्मा देववा प्रधान मंत्री मा रही रहे ते तीन जेल सम्मा पनी विवादास्पद निलने हरुगर्ण भने छोडे नन अंतिम मंत्री परिशद बैठक समेत कसलाई कता नियुकती र पैशा बाणना पाईन चा भन्ने मैं केंदरीत भायो देववा जती पटक देश को प्रधान मंत्री बने तेतीने पटक अब जस धिरे जस थोरे पाउने मात्र काम गरे जस का कारण उनका रामरा काम हरु समेत छाया मा पारे देववाले निर्वाचन पसित राष्टलाई रिरको भारी बकाउने गम्भेर निती गत नियुकती हरु गरेरा गये काशन जसलाई बाम्पमन्थी गठबंदनले पहिले नही अस्विक्यार गरने चे तावनी समेत दिन्दय आया कुश देववाको बहिर गमन संगै गये जठबंदन का निता केपी ओली प्रधानमंत्री बाने का शन देववाले गरेका कतिपाय निन्धे हरुले मुल्कलाई कहा पूर्याउं शा अब के ओलीले देववाले गरेका ओलीके इस सब्दका गलत्र अनुचित निणे हरू उल्टियावनेशन इने विशेको बेसलेशन गर देशों ओपरेशन बेगिनेवसमा विक्रम संबत 2004 जेट 23 गते 4 पचक प्रधानमंत्री बने कोंग्रिस सभापती सेर बहादूर देववा विक्रम संबत 2012 साल मा प्रधानमंत्री को कुर्चि मा पखिलो पचक पुगे का देववा गणतंत्र नेपाल कोई स्थापना पसी पनी पहिलो पटक प्रधान मंद्री बन न सकी तर देवबाले जती समय काम गरे रामरा काम कम अलोचित काम धेरेने गरे सत्ता र सक्तिको भर्मा गरिये का देवबा का कती पै काम राजजेलाई चरम संकट मा पुड़ियावने खालका राहे न रामरा काम के कारण कही रामरा काम समेत छाया मा परे कोंग्रिस महादिवेशन बाट पाटी सभापती वनेपसी देवबा गणतोंत्र निपाल को चालिसों परधान मुंति भाई माववादी को भईसाखी ठेकेरा जेट ग्याइसमा पुनहा सिम्हा दरबार चालिस अधिका सभई कारिकालमा विबादित बनेका देवबा चंतोंत्र पटक मुलुक को सासके बागडूर समहाल दा पनी बिगत को गलत नजिर सल्टावना सकिनन बरू थब विबाद्र आलोचना को पात्र बाद प्रचंड नक्रिक्त को माववादी आट भरोसामा सत्ताको चाबी लियरा सिम्हा दरबार चिरेका देवबाले धेरे दुर्गामी कामको हत्ते परी नगरेका तार उनले नोक्तंत्र बिधी परंपरा भुल्या मान्ने तालाई अत्याउंदे अगी बारे जस पाउना लाइक सबी काम लाई समेथ गलत निनायको हिलोले च्छाप दई उजहल मापा प्रधानमंत्री जस्तू जिम्हार पदमा असीन हुदापनी आपनो विबेग भंदा आबेग माचलने सुभात का देवबाती ने तहको निर्वाचन निर्विबात संपन्न गराउना सक्षेम भायको तथ्या भुल्या भुल्या तरक चुनाप गरायरा इतिहास को गोड़ा माई जस्तिने अउसर लाई गुले तिलांजाली दिये समसदिय प्रमपरा लाई उल्टाउंदे राज्या स्रोत्पाधी चरम दुरूपाई जस्तिने प्रमपरा लाई जस्तिने अगराव प्रमपरा लाई गुल्या गराउना स्रोत्पाधी चरम दुरूपाई बहादुर देवाले यस्ताह कार्य संपादन गरी 234 निर्वाचन मा सफल भाईपनी सुशासन मा करीब 113 जंबो मंत्री को भीड निर्मार गरी 2022 साल को 22 सदस्य भाय को मंत्री को भीड लाई चुनोती दिदै इतिहास कही सबे भंदा बड़ी करीब 24-100 मंत्री हर को भीड जोटावन सफल इतिहास में सबे भंदा बड़ी इना धिवागिया मंत्री को भाईर नया रेकर काई चुनाव घारीकी जोग मां मंत्री परिशत को ठारो निर्मार बाट शस्तो लोट्प्रियता को भाउना राज्या को अर्बों रुपया दायत्तो बन्नेगरी सामाजिक स्रोक्ष्या भत्ता ब्रेदी सरकारी स्वामित्त को नेशनल ट्रेडेई खारी जोड़ी गंडकी जल्विदुत आयोजनाको जिम्मालिय कुछिनिया कमपनी संग्र को समझेवता खारेज सदाचार को निर्मार करीब 20 करोड रुपया खर्चवरेर 15 सै कर्मचाईर लाई बिदेश सोयर गराए सुसासन प्रस्चदाचार लाई गंभीर धक्का दिन्दै देवबाले आपू दल निकटलाई बिदेश्कमाल बिदिलाई उल्ट्याउदे बिगत का सरकार कुतिला नामा अफंतर कारी कर्टलाई करीब आधा अर्वरुपया बारेर श्रेश्चता हासे तिने तहको निर्वाचन सफलता को बख्संपर तरह बदवियता पास दर्जन जती राजनेतिक निवति करीब पड़ाई से सर्वा बढ़वा करार निवति इत्यादी गरी निर्वाचन अचार समिताको अईति हासिक पुरिलागा विशेस गरी मुलुक को संचित कोस्चरम दुरुपय गरेको आरोप खेपेका देवाले सयों राजनेतिक निवति गरेले तरह निती तथा कारेकर्म रा बजेटली न समेटेका विशेलाई मंत्री परिशत पुर ठाड़ो लिने गराई छा आपने निकटका असे पासिलाई करोणो रकम बानने मात्रे काम गरेला अस्कुताल का विरामिलाई और सद्यों परचार का लागी आपने उपस्तित भायरा सहेता चेत पस्तांत्रान गरेका देवाले ती चेक नहीं पुनहा फिरता गरायरा लोट असावने काम बढ़ेले निर्वाचर पची जेजस्ता निणे हरु भाय ती निणायले उनले गरेका कीही रामरा काम पनी उजहेल मा पड़े जेट 24 सिमहतरबार को सत्ता सांचोलीन पुगे का देवा भागुन तिन मा बहिरीए सितल निवासलाई राजिनामा थमाउदे आउट बाई देश्मा कानून छो संभिधान छो कानूनी ब्यवस्ताच्य 되면 सपहिले मान्दल चीकर राजियरे ततका धी शनाय गर्चे। तरह कानूनी विवस्ता मा भेवाव कसेलाय भुदाई। सप्पईले शमान अप्षर पाउचे। आकु छेमता योगेता लगाली लगोवदा खेली भेवाव को अवस्ता रहा देज। दर्जनों आलोचना को भारी भुदा शिम्हा दर्बार बाट बाहिर येकाशन। उनले गरेका दर्जनों गलत मेनायले मुलुक को निती तब्बी धिलाई कमजोरता बनाया नहीं उनकी पाठी समेत जनम आनसमा सर्बाधिक अलोग पुरियवाव। दर्जनों गलत कदमले मुलुक को शासन प्रसासन मा गंभीर धक्का लगाये कुछ। देवबाले गरेका कारिया सम्पादनले उनी माथी लागेकु अलोग प्रियताको दाग चुख्याओनों धेरै महंगो हुने निस्चित छा। ब्रेक पसी स्वागत्षा तापाई बीग नियुज मा हनों छा। लोग तंत्र भनेके बिधी रा पद्दति को माध्यम बाट कारिया सम्पादन मा आउने परिणामले अनुभुत हुने अमुर्त सब्द हो। बिधी रा पद्दति बाट मात्र कुनी पनी मुलुक सफल राष्ट बनन सक्षा। यो तत्या मात्रे होई न सत्य नाई हो। इस सर्था लोग तंत्र बिश्चभर सफल सासन को रुपमा बुजीन छा र बुजाईन छा। यही लोग तंत्र को सर्भमान्य सिद्धान्त लाई सीर्व धार्य गर्दाई सासन ब्यवस्था को नया राजमार्ग खोलिये को हो दुहेजार बैससथी त्रिससथी को जना अंदुलन पसी का दीन होरुमा। तर सत्ता को बागडूर समहालना पुगे का होरले लोगतांत्रिक सासन का मुल्य होरु गिर्सिता राजिया आर्थिक रुपमा समेत कौमजूर बंदे गाये कुछा। सासन रा पसासन लाई चुस्ता दुरुस्ता रा सुसासन का मुख्य आधार इस्थम्बलाई आधार माने रा अधी बन्नू लोगतांत्रिक रा पल्यानकारी राजजे को आत्मा रा मर्मा। यही आत्मार मर्मको मार्ग दर्शन बाठा मुलुक को पांगरो अगारी बढ़ावना थालिये को पल्या। तर लोगतांत्र पसी पनी जो जो सत्ता मा पुगे उन्होटली लोगतांत्र को बिधी लाई आत्मा साथ गरे। बरु दल बल का भार मा उल्टाई दिये सुशासल को बिधी र सिद्धान तलाई। परु हरले पनी तागतली भ्याई सम्मा न गरेका अपुगे। तर देवबाले चुना माहार बिहुरे को चुटमा धिरैने बडी गरे राजिय स्वोटमा धिये। ब्रामा पुट। चमुथो पचक प्रधान मंत्री को जिमेवारी निदा देवबाले दुहजार बाउन साल को अपुहासिक रेकर लाई। उल्टाईगी। गत जेठमा सिम्हदर्पार को चापी समाय का दुबाले सकता बाटा पाहिलूंगे गरे का गलत डिनायले लोगत अंत्र रभिधी को सासन लाई। अब यो बामपंथियरू मिले पची अली लाम समय राज्यको नेत्रितो गरने ठाव मा आमी उंदैनाव मने रा यो गारले जे खालका अधिकार नभका कुरा अरुको दुरुपयोग गरे राज्यको समाप्ति गरने कुरा माँ आरु लागनुग भगोचा निशन दे इसकुपनी मुल्यांगन जन्ताले गर्षन रा अम्रुद तर्फ बड़ता आमीले बनिशयका छो पुग अपुद पौणी एकसे सबस्य रहे को अंत्री अर्ग भीड जम्मा गरे रा राज्या स्रोत को दुहंता गरे नैं देवबाले निर्वाचन जस्तो रास्ट्य कारिकरन लाई पनी गिज्याउने गरी निर्वाचन आचा सम्ता समेत चार कु उल्लंगन गरी चुनाव अगारी के ही संतुलनमा रहेका देवबा चुनावी पन्नाम आय पसी विद्धिला उल्चांदे गलत निनाय गरे देवबाले गरेका गलत निनायले सासन मा कुशासन भटन गरे उसा औरने पार्थिक कौन्सासन लाई चोवपट बनाई दिये उसा पर निर्भार अर्थातांत्र भायको मुलुक को नेपाल का लागी यस्ता अनलागदे गुनायले आर्थिक अपचलंता भाय देशा। मुलुक को वियाफार उच्छा बंदा उत्पादन छे कलाई जटका लागने पककाश। देववास सरकारी स्चोत को चरम गुरूपाय गर्ने उसल रस्वेभंदा योग्या परधानमंत्री भायर इतिहां सलचे पुपलागने सक्छा। मुजीगत खर्चा हुना नसके रा बरसेनी बजेट फ्रिजभायका समाचार बाहिरा आउने गर्काश। चुस्ता सक्षेंप सासंका आबमा कुजीगत खर्चा गर्ने नसके रा कुपलूपाय गर्ने गलत प्रतिस पधाले मुलुक लाई टाट पल्ठावने पकका पक्तिशा। मुलुक सांती परकिरिया मा प्रवेश गरे पसी कही आर्थेक आयामहुमा सुधार बायका पर्ने तर नेपाल जिस्तो बिपन्न प्रपर नेर्भर मुलुक का आगे एसता स्वेच्चा चारी खर्चा गर्ने प्रतिस पाले पंगाल बनावने मा पुरे इस सांदेगा ची। प्रिशिको प्रपनी करीब 36 प्रतिसक्ट को हरा हरी मास। मुलुक को दैनिक प्रसासनी खर्चा 26 अर्ब बाठ अर्ब बड़ी हुनू पक्ता पर्निस। येस्तो अवस्थामा मनलागदी पईश्चा पाननूले आर्थिक सुचांका हरू प्रभावित भाईरा कास। शक्तार अशक्तिको नजीक होने पले आउसर ली रहे कासा। होनाता गता बर्षा नेपाल को आर्थिक प्रिदी तर करीव 7 ंजीक कैको पिसले संगरी। तर आर्थिक प्रिदी को दर बड़े पनी माना विकास को समग रख अउसरक बणना सा। आर्थिक अनुसासिन को चरम लंगन हदा मुलग को आर्थिक चाल हरू नक्रादमक रुखमा प्रभावित भाईरा इस तो ख़ाबले नियुपलाई आर्थिक रुखमा जरजर और सासके रुखमा घ्रेष्ट बना में करको टिपमारी मुनेगा दोशा। अजने लेको बजेट कारेक्रम खे निती कारेक्रम बजेट हीजो चेए जेठ मां लेको कुरावरा वहिने नीगे जेट में आउदा खेरी तपेंकोचे एक खरव दुई अरव पहिशा जदी चाहिए शामसी चूरी छे बत्ता माती हो और अठात तपेंकोचे दस दिन पंदर दिन आगाडी सर्कार्ट छोन बंद आगाडी निने बाएको कुरा अर्दो कुने अतिन अनुशंदान बाटे लेक सभी परिपाचिले उट्टाउंदे मनलाग्दी वर्दा इनुख आत्मनिर्वर्वेन परनिर्वर्ता को पुरालो बाटो माती हो दुनिया में असफल रा प्रस्ट मुलुक को रुपना अधर्जिन आगाड़ पाईदा हुशंदान परसन धरुबादिकारी का साथमा एदिस्स रिपोर्टर धनिराम सर्मा काड़ुबादिक द्रिष्टिकोंडले खुकरी को धार्मा प्रधान मंत्री केपी ओलीले सत्ता समाले का सन अर्था तंत्रलाई कोमजोर बनाई एको अवस्थामा बनेका प्रधान मंत्री ओलीले सोदेश में रोजगारी सम्रिद्ध देशको कल्पना गरदै मंत्री परिशत बाट केही सांकेतिक निणे गरेका सन तार ओलीले निर्वाचन मा बाचा गरेजास्ते रप्रधान मंत्री भाईपसी को पखिलो आपनो मंत्री परिशत निणेलाई आगामी दिन मा कार्णोयन गर्न शकलान अर्थार्थ राज्या कोश्को चरम दुरुपय गर्ने संस्कार को अंतिय गर्ना उली सरकारले हिम्मत गर्ना सकला रिपोर्ट देखावने छों एक कैसीन को ब्रेक पस्टी ब्रेक पसी पुन्हा स्वागत छता पाई अप्रेस्टन बेग नियुज मा होंचा बिक्रम समत 2046 साल को परिवर्तन पसी दर्जनों सरकार भाई मुलुक मा प्रजातंत्र को नाउमा बने का दर्जन बड़ी सरकारले प्रजातंत्र रर सुशासन का अजारों सब्द को रटान लगाए तर सत्तरीको मद्य दसक्स माई पुगदा नागरिकले बिधीर सुशासन को अजय प्रत्यावति भने गर्ना पाई नन कुशासन रर प्रष्टाचार को चांग बर दे गाये को सा तरा घाटे न कखिले पनी कुशासन रर आर्थिक अनुशासन उलंगन ले मुलुक जने जरजर बन दे गाये को सा केही सिमित बर्ग को दैनिकी मा काया प्लाट फाय कुछा बने अधिकांग्स नागरिक को दैनिकी कठीन बंद गय कुछा आर्थिक अरा जग्ताले मुलुक को अर्थ तंत्र थिलो थिलो बने को अधिस्थामा बामपन्थियर को नेत्रित्त गर दई, यह माले अध्यक्सिया केपी ओलीले सरकार संचालन को चाबी समाय काशन। सरकार हाकने जिम्मेवारी लिये रा दोस्त्र पटक सिम्हदर्वार प्रवेस गरेका ओलीले देववाले गरेका अनुचित कदमलाई उल्टाउन सकलांता भन्ने प्रस्न उनकुआ गारी छा जना अन्दोलन को मार्ग निर्देशन मा समुखांचवा होस या पहिलो संगिया गणतंत्र नेपाल कुँ पहिलो आम निर्वाजन बाट शारोभवं जन्ता को मतले अनुबोदन गरेके छा जन्ताले पटक पटक दलका निताहरलाई खुबई विश्वास गरेके हुन आपनों सारवभवं जाहिर गरेर होस या ससस्त्र देखी सांथिपुणा अंदोलन मा समेत प्रतक्ष्य सहभागी भायरा मुलुक मा सुसासन र सम्रित दी होला भनने आकांच्यार सपना देखेका हज्जारों नागरिकले पटक पटक का अंदोलन मा पलिदान र समरपड़पनी गरेके हुन तर नया राजनेतिक सम्रशनाय स्थापित भायपनी राजनेतिक नेत्रित्वोको आचरंड ब्यवहार मा बीस पाट उन्नाइस मा जहरना सके न पहिलो सम्भिधान सबा निर्भासन पसी अधिकांच नौ महीने म्याधी सरकार बने अधिकांच सरकार ले सत्ता बहिर गमन को बेला अत्का अधिक रकम बार्णे धन्दा सबई चलाए अउसत मा कोहीत होरै कोही धेरे भाय होलान तर गणतंत्र पसी को देवबास सरकार विगत सबई विरासतलाई भतकाउँ दै सरकारी स्वोत माथी को दोहन गरने सर्वा स्वेष्ट बनन पुग्यों सत्ता र सक्ती को बल्मा र सरकार को तरफ बाट पने गमिर्ता प्रिवग लिने र अईले सम्मा ये जो का पमजोर सरकार उल्ले गर्न नसके का काम यो पटक हमिले गरेर देखाउँ नुँछ हरी सिद्धी इट्टा टायल भेकुटी कागस कारखाना पासमारी छाला उध्योगरू सबे कौडिको भाव मा भेचेरा मुलुक लाई पर निर्भर्ता मा धकेलियो बने बजार लाई संतुलन मा राकना भंदा छाडा छोड़ने अर्थ नितिले शिमित घराना हरू अथाहा पुजी को मालिक भाई मजदूर हरू सडक मा पचारिये उता सरकार विस्तारे इटाथ पल्चने अवस्था मा पुग दैशा 2046 पची मुख्यगरी कंग्रेस ने सत्ता को चावी खुब ए खिलायो भने बाम पंथी पनी त्यो श्रिंखाला बाठ अचुतो रहना सके नन जती सुके प्रगतिसील निती जा कारेक्रम उद्घोष गरे फणी सत्ता मा पुगे पसी त्यो कार्यानाईन होना नसकेकू ती तो अनुभाब सा नेपाली राजडेतीमा कंग्रेस संगा बाम सक्तिहरुपनी आंतरिक सिमित घराना तथा छिमे की स्वार्थ रिजाउने रा निहित स्वार्थ को गतिलो व्यापार गरना सबै लागी परेके गुद्ध। अउसत मा कसे ले धेरे गरे होलान कसे ले धोरें। नया जनादेश दियेकु जनादिकार अनुसार भर्खरे बाम पंथी नेत्रितों मा सरकार गठन मासार। विगत का गलत नजीर लाई उल्टाओ दे सुसासन्र सम्रिद्धिको बाचा गरेको छ सब्द रठान मा नया सरकार ले एति विला संब्ध। सत्ता भाट पाहिरिदे गर्दा इतिहास की गलत नजीर वसाले का देववा सरकार कू गलत अभ्यास लाई। सल्ठाओनों उसका लागी पनी सजीलो विशे भने पक्कई छैना। यद्धपी मुलुकले 41 प्रधान मंचिको चाबी समायर एति विला बाम गठबंधन को नेध्रितों मा सिम्ह दर्वार को सत्ता पुगेको सा। बाम गठबंधन को तरपबाट नेकपा इमालेका ध्यक्षे केपी शर्मा उली सिम्ह दर्वार प्रवेश गरेकासन। उत्सा पुर्ण गंगले राष्टा नेमान को काम्मा अगाडी बढ़ना आगरा बढ़ना जान। राजनेतिक इसाबले मंगना चाहांचो कुने पर्तिशोदी इसाबले कुने पुल्वागराई इसाबले तेसरी बेभार सर्कारले गरना मिल देनार अबंको सर्कारले तेसरी बेदवाप, पक्षेपात रर दमनकारी चरित्र के साथ आम गर देनार। एवटा कुराजी क्या होगने, कानुन को राज, पारदर्शिता रश्वत्षत्ता नाचे, कुने इसाम्जेवता नगरी कने खडाई गर्शे, तेसमा फेरी शवेली बोजना पने जर्भी होगने लोग तंत्रलाईने घिल्ली उलावने गरी, देवबा सरकार ले गरेका अधिकाम सन निर्णय सुसासन को बिरुद्ध शन, आर्थिक अनुसासन रा सदाचार को बीपक्ष्यमा शन, चुना भारेको जोग मा गरियेका मनलाग्दी निर्णय मात्र होई न, विगत मा उनले ग गरेका गलत नजीरले मुलुक अप्ठ्यारों मा परदै गाये गुशा, यसर्थ देवबा सरकार ले गरेका गलत निर्णय लाई ततकाल उल्टाउँ दे, सम्मग्र अर्थ निति पद्धति मा शुधार संगे, शदाचार को आचरन कायम गर्न, वर्तमान बाम पंती सरकार ल सम्मिधानले निर्देश्ट गरे अलनुसार कारेकारी सरकार ले बिधी पद्धतिको संस्थागत विकास करनों उससे को मुख्य दाई तु हो, आफोई जाननी, आफोई भन्या न माननी, बल जफ्तिक कार्या परदर्शन, लोगतांत्रिक सासन व्यवस्था मा लजजा का ब आउट भाय, सिम्ह दर्वार बाठ, तर सिम्ह दर्वार मा इन भाय का ओलिले कस्तो कार्या संपादन गर्न सकलांत, यावत प्रस्ण का चुनवती संगयी सुधार का अउसर हरू ओलिले को कठिन सत्ता गोरेटो अगाडी उभिये का सन, बिगत का नजिरलाई सल्टाउँदे मुलुक को सुषासन को संस्क्रिती पुनर जिवित गर्न सके भने, इतिहांसली संधाई इस्मराण गरी रहाने सा ओलिलाई इसर्थ ओलिली सत्ता संचालन को पल-पल मा अत्यनते विवेफ पुन कदम चालनू, उनीरा उनका दलका लागी पनी हित्ता हुने नैशा, समगरा मुलुक का लागी सर्वथा हित्त हुने मा कुने दुई माच्छाईला इसर्थ मुलुक क्र जनता को हित्त का लागी नवन्युकत प्रधान मंत्री केपी सर्मा उलिले सही कदम चालून, सफल रा समझन लाइक का काम गरनाई प्रधान मंत्री का जिम्यवारी समहाले का उलिले कार्य चनता परदर्शन गरून हामरो पनी सुभा कामना हुस्ता ओप्रेशन नहीं सकिन सा भूली और को बिग नियुज को ओप्रेशन गरने सो गाउं सहर दुनिया बेंजावनी हमरो अभियान जारी सा तपाई ABC News हिरदेगर नुहला नमस्ते